क्यों हो रही है HCL Tech में गिरावट, आज इसी बारे में चर्चा करेंगे दोस्तों। और क्या ये बहुत ही अच्छा मौका है एक HCL Tech जैसी लार्ज कैप IT company में निवेश करने का, इन सभी चीज़ों में चर्चा होगी दोस्तों। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है AmitabhMishra और आज चर्चा करेंगे HCL Tech में जारी गिरावट पे। सबसे पहले एलिफेंट इन द रूम का क्वेश्चन दोस्तों कि आखिर ये गिरावट हो क्यों रही है, क्या रिजल्ट वाकई में इतने खराब हैं कि इतना ज़्यादा उसे पनिश किया जा रहा है? तो सबसे पहले आंसर जो मुझे लग रहा है दोस्तों, जो मैंने आर्टिकल्स पढ़े हैं, जो ब्रोकरेज हाउसेस की रिपोर्ट पढ़ी है, एनालिस्टों का जो मानना है वो दोस्तों है मार्जिन में डेंट आना। HCL Tech दोस्तों हर एक फ्रंट में एक बहुत अच्छा रिजल्ट दिया है, चाहे वो रेवेन्यू में हो, चाहे वो डॉलर रेवेन्यू में अप में हो और चाहे उनकी ऑर्डर बुक में हो दोस्तों। हर एक चीज़ में ऑर्डर बुक 2.1 बिलियन डॉलर की आई है दोस्तों, अब तक की सबसे अच्छी। जो डॉलर रेवेन्यू में बढ़ोतरी है दोस्तों वो भी कहना चाहिए बहुत ज़बरदस्त बढ़ोतरी हुई है। ऑर्डर बुक बहुत ज़्यादा अच्छी है, लेकिन जो मार्जिन है दोस्तों उसमें डेंट आया है और यही चीज़ बहुत ज़्यादा डिसअपॉइंट की है बाजार को। और देखिए बाजार को बहुत ज़्यादा डिसअपॉइंट तो की भी है, लेकिन जिस अट्रैक्टिव वैल्यूएशन में HCL Tech चल रही थी, क्योंकि देखिए जब भी कोई रिजल्ट से पहले अगर शेयर बहुत ज़्यादा भागता है तो उसके बाद अगर रिजल्ट थोड़ा भी अगर एस्टिमेट को लेकर के बीट नहीं कर पाते हैं तो वही हाल होता है जो अभी HCL Tech का हो रहा है, थोड़े दिन पहले डी मार्ट का हुआ था। और अगर, अगर बाजार को रिजल्ट अच्छे लगते हैं तो वो वेलकम भी करता है जैसे वो टीसीएस का कर रहा है। इसीलिए हमें जो कहना चाहिए दोस्तों बाइंग है वो स्टैगर्ड वे में अच्छी कंपनियों में गिरावट के वक्त करते रहनी चाहिए दोस्तों। HCL Tech का जो रिजल्ट है दोस्तों, उससे पहले आपने देखी होगी एक बहुत ज़बरदस्त रैली आई थी HCL Tech में, और वो समय दोस्तों वो होता है ना कि जो निवेशक शॉर्ट टर्म के लिए था उसे उस समय निकल जाना चाहिए दोस्तों, क्योंकि रिजल्ट के बाद जो चांस रहता है वो 50-50 रहता है दोस्तों अक्सर। और अगर तेज़ी बहुत ज़्यादा हो गई रहती है तो बहुत बड़ा कहना चाहिए दोस्तों एक पॉइंट ये रहता है कि शेयर में गिरावट होगी, और देखिए आज इसमें हो भी रही है। और HCL Tech क्या ये गिरावट खरीदारी का मौका है दोस्तों? मेरी पर्सनल राय के हिसाब से बिल्कुल बिल्कुल हमें बाय इनिशिएट करनी चाहिए। और दोस्तों देखिए जब ये शेयर कहना चाहिए, मुझे याद है ये शेयर लगभग 890-900 के आसपास फिर ऊपर जाता था, 1000 फिर वापस गिरता था। उस समय जो कंसोलिडेट चल रहा था ना दोस्तों, कंसोलिडेशन, वो स्टैगर्ड वे में खरीदारी का एक बहुत अच्छा मौका था HCL Tech में। जो लोगों ने उस समय निवेश किया होगा, देखिए निवेश करना और मोमेंटम बाई करने में यही अंतर होता है। निवेश जब हम करते हैं एक बहुत अच्छी कंपनी में, हम उसके पहले research करते हैं, हमें अच्छी लगी, फिर गिरावट अगर उसमें होती है तो हमें धीरे-धीरे आराम से बाइंग इनिशिएट करनी चाहिए।
और उसके बाद देखिए दोस्तों, आज नहीं तो कल शेयर भागता ही है। बजाज फाइनेंस 1900 दोस्तों, जब पहली फ्लो जब पहली पेंडेमिक की वेव आई थी 1900 मुझे मेरे ख्याल से 1900 या 1700 के आसपास कुछ ये गया था। जो लोगों ने बाइंग इनिशिएट की होगी उन्हें क्या रिटर्न मिला है मुझे बताने की आपको आवश्यकता नहीं है। हीरो मोटोकॉर्प आज अचानक दोस्तों पाँच परसेंट का कहना चाहिए तेजी दिखाया है। तेईस सौ लगातार तीन हजार तैंतीस सौ से गिरावट जो लगातार शुरू हुई दोस्तों तेईस सौ में जाके रुकी थी। अब आप बोलेंगे कि इसको खरीदना कैसे? दोस्तों देखिए, कंपनी अच्छी थी, एक तरह से हमें बाइंग इनिशिएट करने की स्ट्रैटेजी बनानी चाहिए। भाई कंपनी अच्छी है, मैं इसे इनिशिएट करूंगा, पहले से गिरने देता हूं, पंद्रह बीस परसेंट अगर गिरावट हो गई आपके एक ब्लू चिप स्टॉक में, आराम आराम से हर पाँच परसेंट दस परसेंट के जो भी आपकी बाइंग कैपेसिटी उसे खरीदना चाहिए। और जिन लोगों ने खरीदा होगा तेईस सौ के आसपास, शायद वो तेईस सौ चौंतीस के आसपास गया था। और डिस्क्लोजर के रूप में बता दूं दोस्तों, मैं भी उसमें स्टैगर्ड वे में खरीदारी कर रहा था उस वक्त। और जो लोगों ने खरीदारी की होगी वो देखिए आज कितने अच्छे रिटर्न बैठे होंगे। ऑलरेडी 15 टू 18 परसेंट के आसपास दोस्तों उन्हें उनको return within one month already मिल चुका है। लेकिन ये ऐसे नहीं मिलता दोस्तों, अच्छी कंपनीज को गिरावट के वक्त खरीदने में आपको ये कहना चाहिए रिटर्न देती हैं, ना कि तब जब वो 52 वीक हाई के आसपास हो तब उसमें बाइंग इनिशिएट करनी चाहिए। HCL Tech में पाँच परसेंट की जो एक ही दिन में गिरावट हुई है वो दोस्तों मेयरली एक न्यूज़ के कारण हुई है, क्योंकि इन्होंने मार्जिन उस तरह से नहीं दिखाए जिस तरह की बाजार को उम्मीदें थी। और प्लस ये जो वैल्यूएशन प्रीमियम में ट्रेड कर रहा था उस चीज़ों को लेकर के दोस्तों अब जो ये निगेटिव आई है चीज़, जो मार्जिन में कमी आई है, उसको प्राइसिंग करने के शेयर में गिरावट हो रही है। और दोस्तों HCL Tech जैसी IT की लार्ज कैप कंपनी जिस तरह से डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन में ये भागीदारी बन रही है, जिस तरह से ये यूरोप में अपने क्लाइंट बेस बढ़ा रही है, साउथ ईस्ट एशिया में, यूएसएस, यूएसए में लगातार अपने क्लाइंट बढ़ रहे हैं दोस्तों, आने वाले समय में बहुत अच्छा रिटर्न ये आपको बिल्कुल देगी दोस्तों। लेकिन हाँ, HCL Tech के साथ जो एक इशू मुझे लग रहा है दोस्तों, जिस तरह से एग्रेसिव होकर के आ, कहना चाहिए जो ऑर्डर परसुएशन में निकले हुए हैं, इसके कारण इनके दोस्तों जो मार्जिन है उसमें काफ़ी डेंट आ रहा है। और यही कारण है जो इस बार जिनका रिजल्ट आया है इसमें आपको मार्जिन में काफ़ी डेंट दिख रहा होगा और बाकी कहीं भी कोई भी नेगेटिव चीज़ नहीं दोस्तों इसके इनके कहना चाहिए इनके रिजल्ट में। ऑर्डर बुक से लेकर के इनके डॉलर रेवेन्यू को लेकर के इन्होंने जो एम्प्लॉय ने कहना जो नए एम्प्लॉय लिए हैं वो भी सब चीज़ बहुत अच्छी है दोस्तों। इसीलिए अगर आप एक इन्वेस्टर हैं, मैं फिर कह रहा हूं दोस्तों इन्वेस्टर है, मोमेंटम बायर नहीं है, इन्वेस्टर हैं। HCL Tech में अगर गिरावट होती है तो एक स्टैगर्ड वे में आपको इसमें इनिशिएट करनी चाहिए बाइंग दोस्तों, क्योंकि कोई भी निगेटिविटी मुझे नहीं दिखी इसकी रिपोर्ट में, रिजल्ट में। हाँ, मार्जिन में, इबिटा मार्जिन में दोस्तों कमी है, वीकनेस है। और देखिए वो इसलिए भी है क्योंकि एक बहुत ज़्यादा मैं कहूँगा ऑर्डर को लेकर के, ऑर्डर को आ, कहना चाहिए बुक करने में इन्होंने मार्जिन में भी थोड़ा बहुत कहना चाहिए कॉम्प्रोमाइज़ किया है दोस्तों।
और बाजार ने जो इसे हाई वैल्यूएशन दी थी उसे अब दोस्तों ये जो निगेटिव न्यूज़ है उसको प्राइसिंग कर रही है, और यही मौका होता है दोस्तों बाइंग इनिशिएट करने का। ऑल्दो मैं डिस्क्लोजर के रूप में आपको बता दूं, ये मेरी पर्सनल राय है, कोई मैं कहना चाहिए और मैं कोई मेरी या मेरी फैमिली की किसी की इसमें होल्डिंग हो सकती है दोस्तों। इसीलिए मैं आपको बता दूं, आपको कोई पोजीशन बनाने से पहले या तो अपने वित्तीय सलाहकार से, फाइनेंशियल एडवाइजर से एडवाइस लें, खुद भी थोड़ी दोस्तों research करें और अपने, क्योंकि देखिए रिस्क जो रिवॉर्ड रेशियो होता है वो हर का अलग होता है। आप कब ले सकते हैं, आप कितना कैश को एक्यूमुलेट कर सकते हैं, आप कितना रख सकते हैं शेयर को, ये आप अच्छे से कैलकुलेट कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, बट फॉर मी कोई भी एक कहना चाहिए गिरावट बाइंग की अपॉर्चुनिटी हो सकती है। और दोस्तों ये वीडियो केवल लॉन्ग टर्म निवेशक के लिए है, ना कि मोमेंटम बाय के लिए। तो अगर आपको मेरी बातें अच्छी लगी हो, वीडियो को प्लीज़ लाइक कीजिए ताकि यूट्यूब और को भी रिकमेंड करे। और दोस्तों प्लीज़ इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करना ना भूलिएगा। ये इस वीडियो का अंत है। जय हिंद।